बड़े इस्टारों की गाने पे मिलियन व्यूज कैसे होता है इसके पीछे क्या कारर है कभी आपने सोचा नहीं सोचा तो आज इस वीडियो में बिल्कुट प्रॉपर तरीके से हम जाने हैं तो आज का वीडियो बहुत इंट्रस्टिक होने वाला है मैं रिक्मेंट करना चाहता हूं कि आपके पास समय है तो वीडियो को कंप्रीट देखेंगे तो आपके समझ में नहीं आएगा कि हम आपको क्या इस्प्लेन करने वाले हैं और आप क्या समझने वाले हैं इसलिए भुषप्रियाइश्टार को आप पहली बार विजिट करें या इस चैनल को आप पहली बार देखने हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको बेनी फिट ये मिलने वाला है कि आप एक सिंगर है तो आपके लिए बहुत ज़ादा बेनी फिट है यहां पर बात यह निकल कि आता है कि आज के डिट में जो बड़े इस्टार लोग है उनके गाले पर एक दिन में आप ने देखा होगा यूटूब पे मिलियन व्यूज आते हैं आखरी कैसे आते हैं इसके पीछे क्या रीजन है क्या इतने लोग के फालोवर जो होते हैं वो एक्टिव होते हैं हमेसा जैसे मान लिजीए कि आज की डिट में कोई भी बंदा सुपर इस्टार हुआ तो क्या उनके जो फालोवर ब तक पहुचता है और आपकी गानी को पिले करता है लेकिन यहाँ पर एक दिन में million views कैसे आती है बड़े-बड़े star के वीडियो पे तो इसका reason यह है कि आज की रेट में अगर जो भी star हो जाते हैं वो एक अपनी brand बना लेते हैं और जब भी कोई भी brand के पीछे कोई भी company या कोई भी फाइनेंसर अगर पैसा खर्चा करता है तो बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा करता है क्योंकि वो अपने target के हिसाब से पैसा खर्चा करता है कि उससे ज़्यादा मुझे कमाना है इसलिए वो बहुत ज़्यादा marketing करवाता है जब भी कोई भी गाना market में आता है खेसारी लाल यादो या पवन सिंग का या दिनेस लाल यादो का तो कोई ना कोई company उस पर हाथ रखे रहती है और उस गाने को release करवाने से लेके marketing तक पूरा का पूरा ठेका उनका रहता है जैसा ही कोई गाना market में लांच होता है तो जितना पैसा वो आईडियो वीडियो शुटिंग ये सिस्टम पर खर्चा करते हैं उतना ही 50% पैसा वो marketing में खर्चा करते हैं ताकि हमारा गाना लोगों तक पहुंचे और लोग लोग इस गाने को 100% जन्यून के साथ देखें इसलिए उन इस्टारों के गाने पे एक दिन में million views आते हैं आपको पता है कि अगर आप अपने गाने को marketing करेंगे तो जो company लोग पैसा खर्चा करती हैं वो brand के ऊपर खर्चा करती और उन्हें पता है कि जिस brand पे हम पैसा खर्चा कर रहे हैं उस brand से हमें बहुत ज़्यादा तगड़ी कमाई होने इसलिए उस गाने को बहुत ज़्यादा marketing करवाते हैं लोगों तक वो गाना पहुचाते हैं लेकिन नए सिंगर ये काम नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनके पास उतना पैसा नहीं होता है ना उनके पास उतना budget होता है इसलिए वो बहुत समय लग जाता है उनको popular होने में या उ वीडियो वो रिलीज करते हैं ताकि लोगों तक पहुंचे और लोग इस वीडियो को देखें ताकि काफी से ज्यादा से ज्यादा revenue जनरेट हो जिससे जो पैसा हम लगाए उस पैसे से ज्यादा हमारी कमाई हो जाए तो बैसक जो बड़े स्टार होते हैं उनके पीछे काफ की भी कुश्चन चलना है तो बिल्कुल आप हमें कमेंट कर सकते हैं अगर आपका कमेंट यूनिक होगा तो हम उस पे वीडियो बनाएंगे अगर यूनिक नहीं होगा तो 100% आपको रिप्लाई जरूर दे देंगे तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में नेस्ट ट्रॉपिक औ अब तक के लिए नमस्कार